Hello Aspirants, Welcome to the Anthropology Online Class मुझे ऐसे questions बहुत बार पूछे गए हैं कि मैं Anthropology subject है क्या? ना हमने इसे school में पढ़ा, ना हमारे college में हैं, बस थोड़ा बहुत हमने इसके बारे में जाना है जब हम civil service की तियारी करे हैं तो चलिए आज हम इसी topic को लेकर discuss करते हैं कि Anthropology actually है क्या? हमें Anthropology में क्या क्या पढ़ना होता है और Anthropology को हम अपने optional के तौर पर क्यों लेंगे? तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको request करूँगी कि इस channel को subscribe कीजिए और अगर ये वीडियो पसंद आया तो like कीजिए और ज़रूर share कीजिए तो अगर हम Anthropology को तोड़े तो हमको Anthropo और Ulogy मिलता है Anthropo का मतलब होता है Human और Ulogy का मतलब होता है Science ये एकदन general meaning है ओके? आपको Anthropology के बहुत सारा definition मिल जाएंगे बहुत बड़े-बड़े definition, authors के definition मिल जाएंगे पर अगर हम सब definition को एक समरी करें तो हमको Anthropology का मतलब यही मिलेगा Human Science तो Science of Human with respect to time and space Science of Human तो में समझ में आ गया पर ये क्या होता है with respect to time and space ये चलिए अब हम देखते हैं कि क्या होता है आप सभी को पता है कि हमारे पूरवर्ज या हमारे ancestor क्या थे? वो obviously एक बंदर जीनिस के थे, बंदर स्पिशीस के थे और ये बंदर प्रजाती ने आगे चलकर हमारा यानि इनसान का रूप ले लिया अब ये जो पूरा process है बंदर से इनसान बनने का process ये पूरा होने में हजार हजार लाखो करोरो साल लग गए सही तरह इनसान कब इस धर्ती पर आया था? इसका कोई भी written record नहीं मिलता है कहीं भी लिखा हुआ नहीं है कि कब, कौन से दिन, कौन सा तारिक में इनसान इस धर्ती पर आया था, पहला इनसान इस धर्ती पर आया था तो हम कह सकते हैं कि ये बहुत बहुत पुराना हिस्ट्री है हमारे पुरवच का इसका मतलब अगर हम anthropology लेकर पढ़ते हैं तो हम क्या करते हैं? ये जो हमारे बनवानस है, जो प्रजाती, बंदर प्रजाती थी, हमारे पुरवच के प्रजाती उनको लेकर आज तक जो हमारे अभी के human हैं, इनका पूरा हम study करते हैं अब study कैसे करते हैं? इनके time को study करके और इनके space को study करके अब देख लीजिए कि ये एक सबसे पुराना जो first एप आया, जो first प्रजाती थी बंदर की, ये वो प्रजाती है ये देखिए इसके चार पैड से ये चल रहा है, तो चार पैड से चल रहा है, बोडी बड़ी है, इसका मतलब वो पेड के उपड़ तो नहीं रहता है, और बंदरों जैसे ये कहां रहता है ये जमीन पर रहता है और नकल वॉकिंग करता है नकल वॉकिंग मतलब ये देखिए जैसे जिस तरह से ये अपने हाथ से चल रहा है इसको कहते है नकल वॉकिंग अब जब इनको मौसम सताने लगी जैसे कि थंडियों के दिन में थंड और गर्मियों के दिन में गर्म जब लगने लगी तब इन्होंने क्या कि इन पत्थरों को इस्तमाल किया पत्थरों में गुफा बना कर ये रहने लगे पत्थरों की खासियत यही थे कि पत्थर तो इनको मौसम से बचाते ही थे साथ ही साथ forest fire जिनको दाबानल कहते हैं उनसे भी उसको बचाओ मिल जाता था और जंगली पशुएं भी इनके बच्चों को छोटे छोटे जो बच्चे हैं इनको उठाकर नहीं ले जा पाते थे अब जब गुफाओं में वो रहने लगे गुफा के छोटे छोटे जो पत्थर नीचे गिड़ते रहते हैं अब वो सब पत्थरों को वो कैसे इस्तमाल किया जा सकता है पत्थरों को ये सब सोचने लगे तब पत्थरों को उन्होंने उसका टूल्स बनाया वो टूल्स से वो बड़े-बड़े पशुओं को मानने लगे जिनसे वो कभी डरा करते थे आज उनको वो मानने लगे और इन पशुक वो पूरी तरह से इस्तमाल करते जो चीज वो खा सकते थे उन्होंने खा लिया जो चीज वो पहन सकते थे उन्होंने पहन लिया और जो चीज वो अपने इस्तमाल में ला सकते थे उन्होंने इस्तमाल म उन्होंने अपने इस्तमाल में फायर ला दिया उसके बाद से फायर को उन्होंने अपने अच्छे से काम में ला दिया जैसे कि गुफा में अंधेरा होता था तो रोशनी की जरूरत थी दिन में वो काम करते थे रात में काम नहीं कर पाते थे तो रोशनी की बहुत जरूरत थ ये जो एक-एक स्टेज है human का, जब वो कहीं रहते नहीं थे, grassland में रहते थे, उसके बाद उनको shelter का जो necessity है, वो समझ में आया, वो गुफे में चले गए, गुफा में रहते हुए है, उसके बाद उनको समझ में आया कि नहीं, अंधेरे में हम काम नहीं कर सकते हैं, तो उसके बाद उन्होंने fire discovery किया, जो बहुत बरा invention था, उसके बाद जब वो शिकार करने लग गए, उसके बाद जब वो कपड़े पहने लग गए, ये जो हर एक stage है human का, ये एक ही दिन में नहीं आया, इसको बहुत साल लग गए एक-एक stage को आने के लिए, और जब एक-एक stage आता ह है, तो पुरा cultural process change हो जाता है, जैसे कि पुरा society, पुरा community उसको accept कर लेता है, उसी की तरह रहने लग जाता है, तो ये हर एक-एक cultural process है, और करने वाली बात ये है कि, ये जो culture change हो रहा है धीरे-धीरे, ये culture change के साथ-साथ, geography भी change हो रहा है, ये जो अर्थ का geography है, पहले grassland, उ normal forest आ रहा है, ये जो geography है, ये भी change हो रहा है, तो अब देखिए digging process, digging process भी बहुत बड़ा invention है, जब उनको देखा कि नहीं मिट्टी के अंदर भी कुछ फल पाये जा सकते है, कुछ चीज कुछ उगाया जा सकता है, ये जो digging process उसके बाद agriculture आया, agriculture तो बहुत important phase था, human के लिए क्योंकि इसमें agriculture में उन्होंने क्या क्या domestication भी start किया साथ-साथ ही, और जब agriculture revolution हुआ, जिसको हम neolithic revolution भी कहते हैं, तब ही समझ में आया कि staple food क्या होता है, नहीं तो पहले पता नहीं था कि staple food बोलके भी कुछ होता है, तो staple food का जो concept है, वो agriculture के बाद ही आया, जैसे कि मैंने ब human brain पहले जितना volume का था, धीरे-धीरे उनका brain का volume बढ़ता गया, उसके बाद जब वो brain का volume बढ़ता गया, उसके बाद जब वो brain का volume बढ़ता है, साथ-साथ क्या और biology में भी कुछ चेंज आ रहे है, बोडी में भी कुछ चेंज आ रहे हैं, जैसे कि पहले वो 4 पैर वाले थे, अब वो क्या होए, दो पैर वैले हो गए, ठीक है, उनका दो हाथ फ्री हो गया, पहले तो वो technology, tools बनाना नहीं जानते थे, धीरेधवरो tools बनाने लगे, क्योंकि उनका brain काम करने लगा, brain इंसानों के भाती काम करने लगा, और यही हमें पढ़ना होता है, evolutionary anthropology में, जो कि biological anthropology का part है, अब यहां तक हमें कोई written records नहीं मिलते हैं, writing start हुआ जब हमारा Indus Valley आया, Indus Valley civilization, एक urban civilization ने, जैसा कि आपको पता है, जो neolithic civilization के बाद आया है, चालकुलितिक civilization में, आप लोग हिस्ट्री में पढ़ते हो, यह UPSC के हिस्ट्री में, जैसा कि यहां पर written records पाया जा रहा है, यहां से हमारा archeology start होता है, archaeological anthropology, तो देखिए copper age, bronze age यहां पर आज आता है, और साथ में क्या आता है, बहुत सारे evidences आते हैं, जैसे कि priest king, फिर terracotta, उसके बाद mother goddess, जो की मोहिंजदारों में पाया गया है, तो यह सारे जो evidences आए हैं, यहां जैसे पशुपती seal जो है, उस सबसे हम history का interpretation कर सकते हैं, अराम से, अब आप कह सकते हैं, तो यहां तक तो ठीक है, पर हम tribals को लेके क्यों पढ़ाई करें, tribal study क्यों important है, anthropology में, तो tribal study इसलिए important है, क्योंकि tribals को हम primitive people के साबसे मानते हैं, ऐसे people जिनका civilization नहीं आया है, जो barbaric हैं, जो uncivilized हैं, सब व्यता जि study करके ही हम history के society को जान सकते हैं, history के जो culture है, उसको हम जान सकते हैं, तो for example, यहां पर देखिए, एक इंडर्स वैली civilization में पाया गया, एक यहां पर सिल रखा हुआ है, जिसको हम पशुपती सिल कहते हैं, तो पशुपती सिल का एक replica अभी भी मिलता है, मुर्सी ट्राइब मे तो हम कह सकते हैं, तो हम यह कह सकते हैं कि society या culture या beliefs बहुत कुछ सेम था जो पहले history में भी देखा गया है, और अभी भी, यहां पर देखिए एक और example है, यहां पर mother goddess का example है, जो कि मोहिंजदार में पाया गया है, और mother goddess जैसे सजी हैं, काफी उसी तरह more or less, यहां पर लदा पाखी ट्राइब के एक woman ने सजा है, तो हम यह भी कह सकते हैं कि यह सारे जो सज्टे हैं, यह सारे जो culture से beliefs हैं, यह बहुत कुछ मैच करता था, अब यहां पर देख लेजे हरपन तेरा कोटा, यहां पर एक family का एक diagram दिया है, जहां पर male female और उनके बच्चे हैं, और साथ म एक domesticated pashu भी दिख रहा है, तो यह भी देखिए, बहुत ज़्यादा similar हैं के decorations भी Masai tribe जो अफरिका के tribe है, तो जैसे मैंने कहा कि tribal study करने से हम reconstruct कर सकते हैं हमारे past को, अब चलिए देखते हैं social anthropology, social cultural anthropology, human जो होता है, वो बहुत सारी चीजों से घिड़ा हुआ रहता है, जैसे क social institution जहां पर marriage होता है, family होता है, kinship होता है, उसके बाद traditional economic patterns and occupation जो वो bread earn करने के लिए रहता है, जो उसका economical patterns जो रहता है, language culture जिससे वो बातचीत करता है, दुसरों के साथ communication करता है, और एक चीज़ से वो डरता है, जो उसको punishment और reward का ग्यान देता है, क्या moral है, क्या moral है, इस science भी include है, जिसमें, इसको छोड़के, जो होता है, political organization, man is always a political being, ये बोला था किसी ने, तो political organization भी human का बहुत important एक पार्ट है, और इनी सब चीजों से human society बनता है, तो अगर हम human society को study करेंगे, तो हमको ये सारे चीजों का ग्यान रहना जरूरी है, अब पूरी दुनिया में कित इतने तरह के society है, कितने तरह के region है, कहीं बड़फ है, तो कहीं बहुत बारिश होती है, कहीं सूखा पड़ा हुआ है, तो बहुत तरह के region से है, और हर एक region की एक अपनी speciality है, और region के साथ साथ लोगों के biological character भी अलग-अलग हो जाते हैं, जैसे Eskimo को देख लीजिए, Eskimo इतने नाटे होते हैं और इतने मोटे होते हैं, उनका culture ही different होता है, हम चाहे तो उस बरख में नहीं रह पाएंगे, पर Eskimos रह रहे हैं, तो इतने सारे different races के लोग रहते हैं पूरे दुनिया में, अब इन races को study करना भी anthropologist का ही काम है, इन races को अगर हम study कर सकते हैं, अगर कर ल क्या होते हैं, कैसे इनको बचा के रखा जाए, इनके community को यह हम करेंगे, यह anthropologist का काम है, और यह सब study करने के लिए genetic study बहुत important role play करता है, तो genetic study जो है वो biological anthropology का एक पार्ट है, अब देखिए twins होते हैं, कुछ twins होते हैं जो कि बिल्कुल same दिखते हैं, कुछ twins होते हैं, अलग दिखते हैं, कुछ twins होते हैं, जुड़े होते हैं, कुछ होते हैं, जो एकदम अलग होते हैं, तो यह सब study करना important है, अब यह study कैसे किया जाए, उनके एकदम अंदर घुसके, उनका gene study करके, उनका fertilization process study करके, हम इनको study कर सकते हैं, तो biological anthropology भी medical science के लिए बहुत बहुत important एक anthropology क पार्ट है, जैसे कि आपने देखा, anthropology जो है, एक human को अच्छी तरह से multi-dimensionally study करता है, इसलिए इसको holistic science कहा जाता है, और यह जो study करता है, इसके past को, future को और present को, यह एक human community के लिए बहुत बड़ा invention है, या बहुत बड़ा subject कहा जा सकता है, तो अब बात आती है कि anthropology को हम optional के स आप से क्यों लेंगे, आप चाहें तो anthropology को मत लीजिए, that's up to you, अगर आपको anthropology में ये वीडियो देखने के बाद interest आ रहा है, तो आप जरूर anthropology लीजिए, क्योंकि anthropology क्या है, एक study of human है, वो क्या करता है, real life example आपको देता है, set करता है, तो आप real life example से एक example आप लिख सकते हो, आप रिलेटेबल लगता है आपको, second जो है, anthropology is very interesting, बहुत interesting subject है, और एक human को पूरी तरह से वो study करता है, multidimensionally, anthropology is easy to understand, देखें आपको तो समझ में आए गया होगा ये वीडियो, and easy to represent, अब जब आपको समझ में आ गया है, आप इसको अच्छी तरह से लिक भी सकते हो, represent भी कर सकते हो, examination के time में, less to memorize and lots to understand, anthropology में इतना याद करने का नहीं होता है, कुछ बहुत कम रहता है, समझने की चीज बहुत ज़्यादा रहती है, जैसे कि आपने देखा anthropology जो है, वो science है, as well as humanity subject भी है, इसमें history भी है, इसमें biological science भी है, so aspirants का कोई भी stream हो, वो ज़्यादा matter नहीं करता, very scoring subject and overlaps with many GS topics, ये तो ऐसे scoring subject है ही, साथ ही क्या करता है, बहुत सारे GS topics, जैसे main paper 2 में भी आप देख सकते हो, आप बहुत कुछ anthropology से भी लिख सकते हो, apart from this sociology, इसके अंडर आ जाता है, थोड़ा बहुत, फिर इंडस वाली civilization आ जाता है, ये सब important है, prelims के लिए भी, तो अ सल ये देख लेते हैं कि anthropology administration में क्या role play करती है, India is a country of diversities, one has to know every pockets of India before administering India, जैसे कि British लोगों ने हमारे इंडिया में आकर safety valve के तौर पर Indian National Congress बठाया था, क्यों बठाया था, ताकि वो Indians के साथ communicate कर पाए, तो हमारा anthropology पढ़ने का भी यही इरादा है, ताकि हम Indian के pockets को, जो बहु different different जातियों से भड़ी हुई है, different different language से भड़ी हुई है, इनको हम जान पाए, anthropology हमको इनको जानने में help करती है, second thing देखे, different religions with different beliefs exist here, one has to act maturely solving problems without hurting the people sentiments, जब आप anthropology पढ़ते हो, आपको समझ में आता है कि जो बिभिन जातियां है, हर जादियों में क्या क्या practices हैं और क्या क्या beliefs माने जाते हैं, और आप उसी तरह wisely हर एक चीज़ को handle कर सकते हो, और people के sentiment को hurt बिना किये आप कर सकते हो, इंडिया के remote area में ऐसे कुछ extremist organization भी रहते हैं, जैसे कि Bodo, Mao, Naxals, तो यहाँ पर भी इनके कुछ अलग political organization होते हैं, अलग beliefs होते हैं, अलग practices होते हैं, तो इनको भी स के लिए, एक civil servant के लिए, anthropology हम लोगों को बहुत accepting बनाता है, वो चीजों को accept करना सिखाता है, क्योंकि हम cultural relativism यह theory पढ़ कर आते हैं, तो हम चीजों को उनके नजरियों से देख सकते हैं, वहां के members के नजरियों से देख कर हम चीजों को समझ सकते हैं, यह बहुत बड़ी बा राइट्स हैं, वो constitutional provision जो minorities को या SC को मिले हैं, यह पूरे के बारे में अच्छी तरह से हमें ग्यात करता है, हमें समझाता है, तो मतलब यही है कि हम एक अच्छे administrator बने, और anthropology जो है एक जरिया है उस मुकाम तक पहुचने का, अब भी कोई doubt है, कोई query है, तो मुझे जरूर comment क कीजिए, और यह वीडियो अच्छा लगा है, तो इसको जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, जो anthropology optional लेकर पढ़ाई कर रहे हैं, थैंक यू दोस्तों, have a nice day and जै हिंद!